Hello everyone, welcome back to the divine tarot. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope, I wish, I pray कि आप सब बहुत अच्छे होंगे गाइस। तो आज की जो रीडिंग करने जा रही हूँ, इस रीडिंग में देखूँगी कि आपके पार्टनर के सच्चे इरादे क्या है, ठीक है, उनके ट्रू इंटेंशन आपको लेकर के क्या है, क्या सोच विचार कर रहे हैं वो, ठीक है, क्या आपको अपने ख्यालों में वो अभी भी सोचते हैं, क्या वो आपके लिए कुछ ऐसी चीजें सोचते हैं जो आपको नहीं पता, ठीक है। आप जिस भी इंसान के बारे में सोच के इस रीडिंग को देखना चाहते हो, यस आप देख सकते हो, ठीक है। ये reading married, unmarried couples, girlfriend, boyfriend सबके लिए है, ठीक है। सो थातदी पे फोकस ना करें, फोकस सिर्फ और सिर्फ आपको एनर्जीज पे करना है, ओके। यह एक जनरल टाइमलेस कलेक्टिव रीडिंग है, सो उसी तरीके से आपको देखनी है, ठीक है। यदि आप मुझसे PERSONAL READING'S चाहते हैं सो आप मुझे INSTAGRAM में डीएम कर सकते हो, ठीक है। साथ ही साथ मुझे फॉलो भी कर सकते हैं फॉर डेली अपडेट्स, ओके। सो चलिए अब हम देख लेते हैं, हैं कि आपके पार्टनर के इरादे क्या हैं आपको लेकर के, ठीक है, उनके सच्ची फीलिंग्स क्या है। डिवाइन गाइड करें और बताएँ मुझे। गिल्ट, ओके, यहाँ पे दो cards I think, yes. Wish, soulmate, क्या बात है। Blame, toxic relationship, okay, loss, sadness, guilt की एनर्जी है यहाँ पे, toxic relationship, spell bound, blame, scared, wish, mirroring, mending, soulmate, okay. So यहाँ पे मैं रख रही हूँ, ठीक है। आई होप कि आपको कार्ड्स नजर आ रहे हैं। अब चलिए हम टैरोट से क्लैरिफाई करके देखेंगे। सो, मैं क्लैरिफाई करने के साथ साथ बातें करूँगी, ठीक है। ओके, लॉस सैडनेस की एनर्जी को क्लैरिफाई करें divine, clarify the loss sadness, king of pentacles, guilt की एनर्जी को क्लैरिफाई करें divine, queen of swords, toxic relationship की एनर्जी को क्लैरिफाई करें। इनकी एनर्जी में टॉक्सिक रिलेशनशिप की एनर्जी क्यों है? सो, यहाँ पे दो कार्ड्स आ गए, ठीक है, एट ऑफ कप्स और four of pentacles. Spell bound की एनर्जी को क्लैरिफाई करें divine, clarify the spell bound. यहाँ पे भी दो कार्ड्स आ रहे हैं, ठीक है। सो जहाँ पे दो कार्ड्स आ रहे हैं वहाँ हम रख नहीं सकते, लेना ही पड़ेगा, ठीक है, बिकॉज हर कार्ड्स अपने आप में कुछ ना कुछ बताने के लिए आते हैं, ठीक है। ब्लेम की एनर्जी को क्लैरिफाई करें डिवाइन, दी हैंगमैन ओके सो ये ब्लेम की एनर्जी को क्लैरिफाई कर रहा है, ठीक है? मैं इसको यहाँ पे रख देती हूँ। सो, आपके पर्सन के पर्सन की एनर्जी में जो राशियाँ पिक हो रही है वो राशि है Aries Leo Sagittarius Cancer Scorpio Pisces Libra Gemini Aquarius की एनर्जी है ठीक है? मैं हिंदी में बता देती हूँ कुंभ राशि मीन राशि मकर राशि धनु राशि वृश्चिक तुला कन्या सिंह राशि मिथुन कर्क वृषभ राशि मेष राशि ठीक है? ये सारी ऑल राशियाँ यहाँ पे प्रेजेंट है ओके और ये ट्वेल्थ साइन रीडिंग है सो साइंस को लेकर के ज़्यादा ना सोचे ठीक है? फोकस एनर्जीज पे कीजिए। सो ओके सो आपके पार्टनर की एनर्जी में यहाँ पे क्लियरली रिप्रेजेंट हो रहा है कि आपके पार्टनर जो है कहीं ना कहीं गिल्ट पछतावा इनके अंदर डेफिनेटली हो रहा है, ठीक है? इनकी फीलिंग्स में भी ये नज़र आ रहा है ओके, इनकी फीलिंग्स में भी ये पिक हो रहा है कि यस ये इंसान जो है अब कहीं ना कहीं अपने किए पे यानी कि जो चीज़ें इन्होंने करी है पास्ट में ठीक है उस चीज़ को लेकर के ये इंसान जो है काफ़ी सोच विचार कर रहे हैं ठीक है। अपने मन में इन्होंने बहुत ज़्यादा गिल्ट लिया है। इस रिलेशनशिप को ना इस इंसान ने बहुत ज़्यादा टॉक्सिक बनाया है। या तो इस रिलेशनशिप से इन्होंने खुद ही निकलने का फैसला लिया था, ठीक है, इस रिलेशनशिप से ये हो सकता है किसी और के कहने पे निकल करके गए हो इस रिश्ते से, ठीक है, बट ये पर्सन खुश नहीं है। हो सकता है किसी और इंसान ने इनको इन्फ्लुएंस करा, ठीक है, किसी और इंसान ने इनको गलत समझाने की कोशिश करी या आपके अगेंस्ट खड़ा किया, ठीक है, जिसके वजह से हो सकता है कि इंसान आपसे मूव ऑन करके चले गए, ठीक है, या ऑलरेडी आपको ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन नहीं आएँगे, आपको ब्लॉक कर रखा है इन्होंने, ठीक है, मूव ऑन करा है, जैसी स्थिति यहाँ पे नज़र आ रही है। साथ ही साथ बात करूँ कि ये पर्सन इस वक्त क्या सोच रहे हैं तो इस वक्त देखो ये कहीं ना कहीं आपको बिज़ी देख रहे हैं, ठीक है, ये ऐसा देख रहे हैं कि आप अपने काम में, यानी कि आप राजा देख रहे हो या रानी देख रहे हो, ठीक है, आप जो मेल फीमेल कुछ भी हो सकते हो, यहाँ पे आप देखोगे अपने काम में बिज़ी हो, ठीक है, साथ ही साथ आपके पार्टनर का ध्यान वो ऐसा दिखाना चाहते हैं कि मेरा पूरा का पूरा फोकस मेरे खुद के कामों पे, ठीक है, बट देखो काम सिर्फ़ दिखाने के लिए उन्होंने यहाँ पे एक न्यूज़पेपर पकड़ा हुआ है, राइट, और ध्यान जो है पढ़ने की जगह वो आप पे, यानी कि आप अपने काम में बिज़ी नज़र आ रहे हो, ठीक है, आप इंडिपेंडेंट बनना चाहते हो, खुद को बहुत ज्यादा रिजर्व करके रखा हुआ है आपने, कहीं ना कहीं आप खुद पे ज्यादा फोकस नजर आ रहे हो मुझे यहाँ पे, ठीक है। और ये इंसान जो है कहीं ना कहीं अब आपको पीछे से देख रहे हैं, ऐसा देख रहे हैं कि आप तो भाई सच में चले गए हो इनके लाइफ से, ठीक है, आपकी जो इंसल्ट हुई कहीं ना कहीं आपने इन चीजों को बहुत ज्यादा डीपली सोचा है, ठीक है, रियलाइज किया और कहीं ना कहीं इस आर्गुमेंट के बाद आप इस इनके लाइफ से चले गए, ठीक है। हो सकता है ये इंसान सिंगल है इस वक्त, बिकॉज इनके आसपास कुछ ज्यादा लोग मुझे दिख नहीं रहे, ठीक है। हो सकता है ये आपके फ्रेंड हो, उसके बाद भी आप दोनों नो कॉन्टेक्ट में गए हो, ठीक है, ये भी हो सकता है, बिकॉज यहाँ पे फाइव ऑफ वैंड्स की एनर्जी है, ठीक है, जो बता रही है कि कलेश आप दोनों में डिसआर्गुमेंट जरूर हुआ है, ठीक है। रिलेशनशिप को समझने की जगह, रिलेशनशिप में चीजों को ठीक करने की जगह आप दोनों कहीं ना कहीं एक दूसरे पे आर्गुमेंट ज्यादा करने लगे, ठीक है। इनको ऐसा लग रहा है कि आप अपनी ज्यादा चलाते हो इस रिश्ते में और आपको ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर बहुत ज्यादा कंट्रोल करते हैं। तो यहाँ पे किसी एक इंसान को ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे नीचा दिखाया गया है, ठीक है, ये आप भी हो सकते हो, आपके पार्टनर भी हो सकते हैं, बिकॉज यहाँ पे थॉटफुल ज्यादा हो रहे हो, ठीक है।
सेवन ऑफ़ कप्स की एनर्जी है, काफ़ी ज़्यादा सोच विचार करते हुए, ठीक है लव लव के बारे में बहुत ज़्यादा सोच के ये अपसेट फील कर रहे हैं। इमोशनल व्यक्ति है, ठीक है इमोशनल नीड्स इनको बहुत होती है समटाइम्स इनको बहुत तकलीफ़ होती है, ठीक है, इन सारी चीज़ों को सोच के कि इनके भी लाइफ में कोई ऐसा इंसान होना चाहिए जो इनको समझे, इनको हर बात में पैम्पर करे, ठीक है, इनको प्यार दे बिकॉज़ इस टाइम पे ना हर इंसान प्यार का आदि होता है राइट अगर वो अकेला है सो डेफिनेटली वो प्यार का आदि होगा, यानी कि उसको प्यार की नीड होगी। बट इस इंसान को ना प्रॉपर लव मिल पा रहा अपनी लाइफ में, ना प्रॉपर तरीके से शांति मिल पा रही है, जिसके कारण इंसान जो है कहीं ना कहीं एक घेरे में खड़े हुए नज़र आ रहे हैं, ठीक है? ऐसा लग रहा है कि एक ऐसे बंधन में ये फंस चुके हैं जहाँ से ये ना निकल पा रहे हैं, ना कोई डिसीज़न ले पा रहे हैं अपनी लाइफ में, ठीक है? बट सोचते काफ़ी अच्छा है अपने जीवन के बारे में, अपने जीवन को सेटल करने के बारे में बहुत अच्छा अच्छा सोचते हैं, ठीक है? इनकी सोच में ना आप बहुत अच्छे लेवल पे हो, बट इनको ऐसा लग रहा है कि आप दोनों के बीच में जो मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, एक दूसरे को ब्लेम करा गया है, ठीक है? आप दोनों एक दूसरे से कहीं ना कहीं घबरा ज़रूर रहे हो, या ये आपके पार्टनर की एनर्जी मुझे ज़्यादा पिक हो रही है कि आपके पार्टनर लिटरली बहुत ज़्यादा यहाँ पे घबराहट महसूस कर रहे हैं, ठीक है? उनको ऐसा फील हो रहा है, ऐसा महसूस हो रहा है, यदि उन्होंने आपके प्रति कोई एक्शन नहीं लिया, यदि उन्होंने आपके प्रति किसी तरीके का इनिशिएटिव नहीं लिया, सो डेफिनेटली चांसेस हैं कि यदि आप इनको छोड़ दो, ठीक है? और ये पर्सन जो है कहीं ना कहीं ये नहीं चाहते, ये चाहते हैं कि आप इनको अपनी दुआओं में मांगो, अपनी दुआओं में, अपनी प्रार्थनाओं में, अपनी प्रेयर्स में इनको शामिल करो, ठीक है? और इनके लाइफ में भी ठीक उसी तरीके से हैप्पीनेस लेके आओ जैसे कि आप पहले इनके लाइफ में लाते थे, ठीक है? आप डेफिनेटली इनके हैप्पीनेस का कारण रहे हो बिकॉज़ ये इंसान जिस तरीके से आपको सोच रहे हैं ना, ऐसा लग रहा है कि पूरी की पूरी दुनिया इन्होंने आप में देखी है, ठीक है? मिरर की एनर्जी यहाँ पे सोलमेट है, ये आपके सोलमेट हो सकते हैं। स्ट्रांगली आप जब भी आप एक चीज नोटिस करना, जब भी आप इस रिश्ते से बाहर जाने की कोशिश करते हो या इस रिलेशनशिप से निकलने की कोशिश करते हो, उसी वक्त कहीं ना कहीं इस इंसान का ख्याल आपके मन में बहुत ज्यादा होता है, ठीक है? आप ना चाहते हो भी, आप चाहते हो कि चलो भाई हमारा इंसल्ट हुआ, ठीक है, इस इंसान ने हमें छोड़ दिया, बहुत गिल्ट फील कराया या तकलीफ दी, ठीक है, या किसी कारणवश आप लोग एक ऐसे रिलेशनशिप में आए जहां पे आप दोनों को ही अपना कर्मा बैलेंस करना था, ठीक है, पास्ट लाइफ से हो सकता है कि ये चीजें चली जा आ रही हो, ओके, बट इस इंसान ने ना कभी उस चीज को ज्यादा सीरियस लेने की कोशिश नहीं की। बट जब आप दोनों के बीच में डिस्टेंस आया, ठीक है, जब रिलेशनशिप ब्रेक हुआ या डिस्टेंस आया, उस टाइम इस इंसान को ऐसा लगा, फील हुआ कि चलो ठीक है, यदि इंसान मुझसे दूर जाना चाहता है, मेरे से दूर जाके यदि ये बेटर फील कर रहा है तो इट्स ओके, मैं भी दूर जाता हूँ या जाती हूँ, ठीक है। इस तरीके से इन्होंने डेफिनेटली सोच लिया था। बट इस इंसान को कहीं ना कहीं ये रिश्ता खींचता जरूर है, ठीक है। ये आपके साथ भी होता होगा, आप भी जब इस रिश्ते से निकलने की कोशिश करते होंगे तभी ये रिश्ता कहीं ना कहीं आप दोनों को ही खींचने की कोशिश करता है, ठीक है। अगेन एक बंधन में बांधने की कोशिश करता है। ये सेम एनर्जी आपके पार्टनर के अंदर भी दिख रही है कि ये इंसान जो है आपको अपना सोलमेट मानते हैं, ठीक है, और ये ऐसा मानते हैं कि आप इनके लाइफ के ओनली वन ऐसे पर्सन रहे हो जो काफ़ी ब्यूटीफुल रहे हो, ठीक है? आपके जैसा इंसान ये दोबारा नहीं ढूंढ पाए। हालाँकि इनके पास ऑप्शंस, चांसेस, अपॉर्चुनिटी सब थी, ठीक है? उसके बाद भी ये पर्सन जो है किसी और की तरफ़ जा नहीं पाए या उनको वो इमोशनल अटैचमेंट, वो फीलिंग्स किसी और से मिल ही नहीं पाई, ठीक है? ये जितनी भी कोशिश करते हैं ना, वो सारी कोशिश इनकी फेल हो जाती है। ऐसा लग रहा है ये इंसान जो है किसी से भी आपको कंपेयर करते हैं ना तो उसमें ये पीछे छूट जाते हैं, ठीक है? कुछ ना कुछ चीज़ें ऐसी निकल आती है जिसमें आपके कंपेरिजन में कोई होता नहीं है। जिस तरीके से ये इंसान जो है अपने काम में बिज़ी नज़र आ रहा है, ठीक है, बट ये बिज़ी है नहीं। ओके, ये कार्ड्स चिपक जाते हैं ना, निकलते नहीं है जल्दी। सो हमें ये वाला कार्ड चाहिए। ओके, सो यहाँ पे दो कार्ड आ रहे हैं। The justice, eight of pentacles, ठीक है, तो नंबर एट काफ़ी ज़्यादा रिप्रेजेंट हो रहा है आपकी एनर्जी में, यानी कि आपकी रीडिंग में। सो चांसेस है नंबर एट हो सकता है, ठीक है, इनके बर्थ नंबर में शामिल हो, या ये इंसान जो है अपना कर्मा बैलेंस कर रहे हैं। नंबर एट का आना ये भी रिप्रेजेंट कर रहा है कि इस इंसान का कर्म जो है, यानी कि कर्मा जो है, कहीं ना कहीं बैलेंस हो चुका है, ठीक है, और ये कहीं ना कहीं ओवर ज़्यादा सोच रहे हैं और ये आपको अपने ख्यालों में ज़रूर शामिल कर रहे हैं, ठीक है। इनको ऐसा लग रहा है कि नहीं, जो भी चीजें पास्ट में हुई उन सारी चीजों को छोड़ के कहीं ना कहीं मुझे एक नई शुरुआत कर लेनी चाहिए, बिकॉज़ इस इंसान के आसपास ना मुझे थोड़ी सी पॉजिटिविटी दिख रही है, ठीक है। मैं थोड़ी सी पॉजिटिविटी क्यों कह रही हूँ, बिकॉज़ ये इंसान जो है किसी के इन्फ्लुएंस में मुझे नजर आ रहा है, ऐसा लग रहा है कोई है जो इनको आपके खिलाफ लेकर के जाता है, ठीक है, जिसकी वजह से आप दोनों में ना महायुद्ध भी होता होगा, ठीक है, एक दूसरे से लड़ना झगड़ना, एक दूसरे को कहीं ना कहीं बहुत बड़ी नफरत निगाहों से देखना, ठीक है। ये ऊपर ऊपर से हो सकता है कि आप दोनों एक दूसरे को ऐसा दिखाते हो कि भाई मुझे आपसे मतलब नहीं, इनको ये आपको ऐसा दिखाते हैं कि भाई मुझे तुमसे मतलब नहीं है, ठीक है, बट चाहते दोनों ही है इस रिलेशनशिप में वर्क करना। कहीं ना कहीं आपके पार्टनर मुझे यहाँ पे वर्क करते हुए भी नजर आ रहे हैं, ठीक है, ऐसा लग रहा है ये इंसान जो है कहीं ना कहीं इस रिलेशनशिप में इन्वेस्ट करने के लिए रेडी है, ठीक है। अगेन इस रिलेशनशिप में आके रिलेशनशिप को स्ट्रांग बनाने के लिए, ठीक है, कहीं ना कहीं वर्क करते हुए नजर आ रहे हैं। किंग ऑफ वैंड्स की एनर्जी, सो चांसेस है कि ये व्यक्ति जो है कहीं ना कहीं किसी कॉन्फ्लिक्ट में फंसे हुए हैं, ठीक है। कुछ तो चीजें हैं जिस जो इस इंसान को रोक रही है, कुछ तो चीजें हैं जो इनको बॉदर कर रही है, ठीक है, बहुत ज्यादा, बट ये हो सकता है कि नहीं बता पा रहे आपको। देखो जैसे मैंने कहा कि बॉदर कर रही है, इनको बहुत परेशान कर रही है। टेन ऑफ सोर्ड्स और एस ऑफ वैंड्स का कार्ड यहाँ पे आया, ठीक है। सो चांसेस है कि इनके लाइफ में कुछ ऐसी सिचुएशन चल रही है जहां पे इनका दिल काफी टूटा हुआ है, ठीक है, काफी हार्ट ब्रोकन सा फील कर रहे हैं ये, बट uh, काफी तकलीफ भी है इनके लाइफ में, ठीक है। हर जगह इनको मैनेज करना, हर जगह चीजें बैलेंस करके चलनी है, बट इंसान जो है कहीं ना कहीं किसी भी जगह बैलेंस करके अपने आप को खुश नहीं रख पा रहे, ठीक है। काम देखो इनके सर पे बहुत है, जैसे कि मैंने कहा कि इनका हार्ट ब्रेक हुआ है, देखो यहाँ पे थ्री ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, राइट। तो कहीं ना कहीं इन कामों में ना उनको संतुष्टि नहीं मिल रही है, ठीक है, बिकॉज इन कामों को करने में ना इनको लव नहीं मिल रहा, राइट। इनको लव रिलेशनशिप में जो है महारत हासिल नहीं हो पा रही है। चांसेस है लंबे टाइम से आपके पार्टनर जो है लव के लिए क्रेव करते हुए, ठीक है, लव रिलेशनशिप में आने के बारे में सोचते हुए नजर आ रहे हैं।
चांसेस है ये कहीं सडन ट्रैवल करे, ठीक है, ये कहीं ट्रैवलिंग की एनर्जी को भी रिप्रेजेंट कर रहे हैं बिकॉज़ ये अपने ख्यालों में सोच ज़रूर रहे हैं कि मुझे ट्रैवल करना चाहिए, ठीक है। अब ये ट्रैवल आपसे संबंधित है, यानी कि आपसे जुड़ा हुआ है, नहीं है, ओके, ये तो क्लियरली यहाँ पे नहीं पता चल रहा, बट यस ये जरूर है कि आपके पार्टनर कहीं ट्रैवल करने वाले हैं आने वाले टाइम पे, ठीक है। ये अपने हार्ट को फॉलो करते हुए नजर आ रहे हैं। चांसेस हैं ये ट्रैवलिंग आप दोनों के रिश्ते को भी बता रही है, ठीक है। हो सकता है कि आपके पार्टनर आपकी तरफ ट्रैवल करें, आपकी तरफ आने के लिए रास्ता ढूंढ रहे हैं, आपकी तरफ होने के लिए चाहते हैं, ठीक है। ये चाहते हैं कि आपकी साइड आ जाए, आपकी तरफ आ जाए, बिकॉज इनको काफी ज्यादा इनसिक्योर सा भी फील होता है, ठीक है। और इनको ऐसा लगता है कि यदि इन्होंने कोई सडन एक्शन नहीं लिया सो चांसेस है कि आपके और इनके बीच में जो है काफी लंबा गैप आ जाएगा, ठीक है। और इस गैप को फिल कर पाना, वापस से चीजों को ठीक कर पाना इनके लिए काफी ज्यादा मुश्किल होगा, ठीक है। सो चांसेस है ये इंसान अपने हाथ में ना या लेफ्ट या राइट कहीं पे भी ये वॉच जरूर पहनते होंगे, ठीक है। वॉच का यूज बहुत ज्यादा करते हैं बिकॉज यहाँ पे बार बार टाइमिंग रिप्रेजेंट हो रही है। ऐसा लग रहा है आपके पर्सन जो है बार बार टाइम देखते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है। टाइमिंग की एनर्जी बहुत ज्यादा आ रही है। जब से मैं रीडिंग कर रही हूँ, लाइक मुझे कुछ टाइमिंग ऐसा लग रहा है कुछ टाइम का प्रॉब्लम है आप दोनों में, या फिर समय जो है आप दोनों के बीच में रुक सा गया है, ठीक है। पता नहीं क्यों बार बार मुझे दो बजते हुए नजर आ रहा है, ऐसा लग रहा है दो बज रहा है, ठीक है। नंबर टू भी हो सकता है ये, ओके, हो सकता है नंबर टू जो है कहीं ना कहीं वो रिप्रेजेंट करता है सोलमेट को, ठीक है। तो ये पार्टनर हो सकता है, यानी कि आपके पार्टनर जो है आपको बहुत ज्यादा याद कर रहे हैं, आपके बारे में ज्यादा ख्याल कर रहे हैं, ठीक है। आपकी तरफ इनका ध्यान आकर्षित हो रहा है बिकॉज हो सकता है इससे पहले ये इतना ज्यादा आप पे फोकस नहीं थे या इतना ज्यादा ये चीजों को लेकर के सोच विचार में नहीं थे, ठीक है। बट यहाँ पे टाइम का रिप्रेजेंट होना ये चीजें भी बता रहा है कि आप दोनों के बीच में बहुत बहुत जल्द आप दोनों के बीच में सब कुछ सही हो जाएगा, ठीक है। बहुत जल्दी चीजें हील हो जाएंगी और आप दोनों के बीच में जो है कहीं ना कहीं रिलेशनशिप जो है वो ठीक होता हुआ नजर आ रहा है। बट यहाँ पे डिवाइन टाइमिंग ज्यादा मैटर कर रही है, ठीक है। आप दोनों के बीच में कहीं ना कहीं डिवाइन टाइमिंग रिक्वायर्ड है बिकॉज ऐसा लग रहा है एक परफेक्ट डिवाइन टाइमिंग में ही आप दोनों के लव रिलेशनशिप में आप कहीं ना कहीं इस रिश्ते में आगे बढ़ सकते हो, ठीक है। बट यहाँ पे एक चीज मैं और बता दूं, ये इंसान जो है कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा ऑप्शंस में फंसे हुए, ठीक है। हालांकि इनके लाइफ में उन ऑप्शंस पे इतना फोकस नहीं है, बट ये हो सकता है फैमिली ने दिखाया है, ठीक है, या कहीं इनका रिश्ता होने जा रहा है या कहीं बात पक्की होने की बात चल रही है, ठीक है, इसलिए भी आपको इग्नोर कर रही, नहीं चाहते कि इनके लाइफ के बारे में जरा सा भी भनक आपको लगे, ठीक है, या जरा सी भी बातें आप जान पाओ, जिसकी वजह से इंसान खुद को हाइड करते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है। और किसी ना किसी तरीके की नेगेटिविटी का सामना ये कर रहे हैं। इनके लाइफ में हो सकता है काफी नेगेटिविटी आ गई है लंबे टाइम से, सोच विचार में, ठीक है, ओवर थिंकिंग में हो सकता है कि इनको हेडेक की भी प्रॉब्लम हो रही है, ओके। बट ये चीजें किससे बताते नहीं है, इनको सब कुछ बहुत नॉर्मल सा लगता है कि चीजें अभी खराब है बट आगे जाके सही हो जाएंगी, ठीक है। सो इस तरीके की चीजें यहाँ पे नजर आ रही है, ठीक है।
सो yes ये थी गाइज़ आपकी रीडिंग। यदि रीडिंग पसंद आई हो तो रीडिंग को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे यदि पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ढेर सारा प्यार दे डिवाइन टैरो को। अभी के लिए बस इतना ही, मैं मिलती हूँ आप सभी से अगली रीडिंग में। Bye guys.